ओम शांति 29 अक्टूबर 2022 Aaj ki Avyakt Murali. बाबा के महावाक्य शांति में बैठकर सुनेंगे और आत्मसात कर लेंगे। बाबा कहते हैं, सदा स्वस्थ अर्थात सदा स्व में स्थित रहने से तन का कर्म भोग भी कर्मयोग में सूली से कांटा हो जाता है। कर्म भोग को भी बेहद के ड्रामा के अंदर खेल समझकर खेलते हैं। तो तन का रोग योग में परिवर्तन हो गया, इसलिए सदा स्वस्थ हो। बीमारी को बीमारी नहीं समझते, लेकिन अनेक जन्मों का बोझ हल्का हो रहा है, हिसाब चुकतू हो रहा है, ऐसे समझने से सदा स्वस्थ समझते हो। साथ साथ मन की खुशी तो सदा प्राप्त है ही। मन मना भव होना अर्थात खुशियों के खजाने से संपन्न होना। ये वाणी 23 जनवरी 1979 की रिवाइज मुरली से उच्चारित है। बाबा कहते हैं, महारथी में स्वयं को मोल्ड करने की शक्ति होनी चाहिए। मोल्ड करने वाला ही गोल्ड होता है। जो मोल्ड नहीं कर सकते वो रियल गोल्ड नहीं है, मिक्स है। मिक्स होना अर्थात घोड़े सवार। महारथी मोल्ड होता है। महारथी जिसमें सर्व सिफतें हो अर्थात सर्वगुण संपन्न, सर्व कलाएं और सर्व विशेषताएं हों। अगर एक दो कला कम है तो सर्व कला संपूर्ण नहीं, सर्वगुण नहीं, तो महारथी के टाइटल से निकल जाते हैं। ये वाणी है 31 अक्टूबर 1975 की रिवाइज मुरली से उच्चारित है। बाबा कहते हैं, बाप से निभाना सहज क्यों लगता है? क्योंकि दिल का प्यार अटूट है। प्यार में निभाना सहज होता है। जिससे प्यार होता है उसका कुछ शिक्षा का इशारा मिलना भी प्यारा लगता है और सदैव दिल में अनुभव होता है कि जो कुछ कहा मेरे कल्याण के लिए कहा, क्योंकि उसके प्रति दिल की श्रेष्ठ भावना होती है। तो जैसे आपके दिल में उनके प्रति श्रेष्ठ भावना है, वैसे ही आपकी शुभ भावना का रिटर्न दूसरे द्वारा भी प्राप्त होता है। जैसे गुब्बज में आवाज़ करते हो तो वही लौटकर आपके पास आती है। तो जैसे बाप के प्रति अटूट अखंड अटल प्यार है, श्रेष्ठ भावना है, निश्चय है, ऐसे ब्राह्मण आत्माएं नंबरवार होते हुए भी आत्मिक प्यार अटूट अखंड है।
वैरायटी चलन, वैरायटी संस्कार देखकर प्यार करते हैं, वह अटूट और अखंड नहीं होता है। किसी भी आत्मा की अपने प्रति व दूसरों के प्रति चलन अर्थात चरित्र व संस्कार दिल पसंद नहीं होंगे तो प्यार की परसेंटेज कम हो जाती है। लेकिन आत्मा का श्रेष्ठ, आत्मा के भाव से आत्मिक प्यार उसमें परसेंटेज नहीं होती है। कैसे भी संस्कार हो, चलन हो, लेकिन ब्राह्मण आत्माओं का सारे कल्प में अटूट संबंध है। ईश्वरीय परिवार है। बाप ने हर आत्मा को विशेष चुनकर ईश्वरीय परिवार में लाया है। अपने आप नहीं आए हैं, बाप ने लाया है। तो बाप को सामने रखने से हर आत्मा से भी आत्मिक अटूट प्यार हो जाता है। किसी भी आत्मा की कोई बात आपको पसंद नहीं आती, तब ही प्यार में अंतर आता है। उस समय बुद्धि में यही रखो कि इस आत्मा को बाप ने पसंद किया है, अवश्य कोई विशेषता है, तब बाप ने पसंद किया है। ये वाणी सेवेंथ मार्च 1990 की रिवाइज मुरली से उच्चारित है। बाबा कहते हैं, बाबा तो सदैव चाहते हैं कि हर बच्चा माया जीत, प्रकृति जीत, कर्म इंद्रिय जीत, निंद्रा जीत, विकर्मा जीत, मन जीत, जगत जीत बने। तो जिससे प्यार होता है वो जो चाहता है वही किया जाता है ना। बाप से तो प्यार है ना, तो करो। जब यह याद रहेगा कि मेरे से बाप यही चाहता है तो स्वतः ही शक्तिशाली हो जाएंगे और मायाजीत बन जाएंगे। माया आती ही तब है जब कमजोर बनते हो, इसलिए सदा मास्टर सर्वशक्तिवान बनो। ये वाणी थर्ड दिसंबर 1979 की रिवाइज मुरली से उच्चारित है। बाबा कहते अभी मनसा शक्ति द्वारा वाइब्रेशन चेंज करना, वातावरण चेंज करना उसकी आवश्यकता है। यह सुनने सुनाने से नहीं होगा, लेकिन अपने मन की शुभ कामना मनुष्यों की वृत्ति को, दृष्टि को, कृति को परिवर्तन कर सकती है। ये वाणी 24 अक्टूबर 2013 की रिवाइज मुरली से उच्चारित है। अच्छा, ओम शांति। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।